स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर। हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, अब एंटी करप्शन ब्यूरो के नाम से जाना जाएगा STATE VIGILENCE BUREAU। जी हाँ दोस्तों, जो STATE VIGILENCE जो ब्यूरो नाम था उसका नाम रख दिया गया है एंटी करप्शन ब्यूरो, क्योंकि दोस्तों ये विजिलेंस जो है, विजिलेंस किस नाम से जानी जाती है, छापेमार कार्रवाई विजिलेंस जो ना करती है, कहीं पर भी किसी भी डिपार्टमेंट में जो है ना विजिलेंस छापे मार सकती है। अलग अलग तरीके की जो ना विजिलेंस टीम होती हैं। अब विजिलेंस को नया नाम दिया गया एंटी करप्शन, क्योंकि छापेमार कार्रवाई करती है जो ना भ्रष्टाचार को कम करती है, भ्रष्टाचारियों को पकड़ती है, तो इसीलिए जो करप्शन काम होता है, भ्रष्टाचार जो काम होता है, एंटी मतलब उसके विरुद्ध काम करने वाली, तो एंटी करप्शन इसको नाम दे दिया गया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश में भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के लिए अपनाई गई जीरो टॉलरेंस नीति के विजन में अब नया अध्याय जुड़ गया है। हरियाणा राज्य सरकार ने सतर्कता ब्यूरो जो अधि-, इसको अधिक सशक्त करते हुए इसका नाम बदलकर भ्रष्टाचार रोधी ब्यूरो एंटी करप्शन ब्यूरो कर देने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में डिविजनल विजिलेंस ब्यूरो के उप महानिदेशक डीआईजी और पुलिस अधीक्षकों के साथ हुई अहम बैठक में लिया गया है ये फैसला। बैठक में मुख्य सचिव संजीव कौशल, मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव डीएस ढेसी और अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक सीआईडी आलोक मित्तल भी उपस्थित रहे। मुख्यमंत्री ने अपने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि प्रदेश में किसी भी स्तर का भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, चाहे वह अधिकारी, कर्मचारी या कोई अन्य ही क्यों न हो। एंटी करप्शन ब्यूरो के अधिकारियों को अधिक सक्रियता से कार्य करना होगा ताकि भ्रष्टाचार जड़ से खत्म हो सके। इससे पहले भी मुख्यमंत्री ने STATE VIGILENCE BUREAU की मंडल स्तर व जिला स्तर पर सक्रियता बढ़ाई थी और अलग से नोडल जो है अधिकारी तैनात किए थे। तो मुख्यमंत्री की जो अध्यक्षता में बैठक हुई थी उसमें यह फैसला लिया गया है। अब जो है एंटी करप्शन ब्यूरो नाम रख दिया गया है दोस्तों, किसका, STATE VIGILENCE BUREAU का। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों आगामी जो एग्जाम आने वाले हैं हरियाणा के अंदर, ये एंटी करप्शन ब्यूरो हाल ही में किस विभाग का नाम बदला गया है, तो STATE VIGILENCE BUREAU का नाम अब क्या रख दिया गया है, एंटी करप्शन ब्यूरो। तो इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।